यूपी में परिवहन विभाग ने प्रदेश भर के वाहन मालिकों को खास करके कार मालिकों को अल्टिमेटम दिया है कि वो 31 जनवरी तक क्रैश गाड यानी बंफर या बुल बार को हटा लें इसके बाद अगर वाहन में बंफर लगा तो फिर 5000 रुपे जुर्माना वसूला जाएगा एक फरवड़ी से अभियान चला कर इसकी जाच की जाएगी प्रदेश के सभी संभागे परिवहन और सहायक संभागे परिवहन अधिकारियों को भेजे आदेश में कहा गया है कि एक फरवड़ी से जिस वाहन में क्रेश गार या बुल बार लगा पाया जाए तो उसके खिलाफ मोटर वाहन अधिनियम की धारा 52 के तहट कारवाई करके 5000 रुपे जुर्माना वसूला जाए परिवहन विभाग का माना है कि वाहन में क्रेश गार या बुल बार वाहन मालिक खुबसूरती या दुरगटना के दोरान गारी को शत्यु ट्रस्तो होने से बचाने के लिए लगाते हैं लेकिन विभाग कमाना है कि इससे सड़क दुरगटनाई भी हो रही हैं इसके लिए वाहन मालिक जिम्मेदार है वीडियो डेस्क अमरुजाला.डॉट कॉम डाउनलोड करें अमरुजाला है और पाएं खबरें लगातार अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें